हालो फ्रेंड्स मैं आपके लिए स्वीट रेसेप लेके आई हूँ शाही मलाई टोस्ट जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत ही एजी है फ्रेंड्स आप इस जरू ट्राइए कीजिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शाही मलाई टोस्ट बलाने के लिए ब्रेट जो मैंने छोटी वाली ब्रेट ली है उसके तीन स्लाइज लिए है मैंने जब दिली घर की फ्रेश मलाई ली है फिर गुलाब जमून ली है मैंने आपके घर में जो भी स्वीट हो प्रषब रखना है और सब्सक्राइब रस रृटोश रृटोश सब्सक्राइब लिए करणा मैं गहा करेसे cent! तोस्ट करने के लिए ब्रेड को हम टोस्ट होने देते हैं जब तक माई ब्रेड टोस्ट हो रही है हम एक बाव में गुलाब जामून ले लेंगे इससे फोक की सायता से हम तोड़ लेंगे इस तरह से इस रेसेपी में गुलाब जामून बहुत ही टेस्टी लगते हैं बस इस तरह का मेश कर लेना है एक दम मेश नहीं करना है बस इस तरह का कर लेना अनिवन मेश फिर इसमें हम फ्रेश मलाई डालेंगे 3 टेबल स्पूर मलाई ली है मैंने हम इसमें शुगर का यूज नहीं कर रहे है क्योंकि गुलाब जामून अल्रेडी बहुत स्वीट होते हैं थोड़ी किसमिस डाल देंगे थोड़ी बदाम डाल देंगे इन सब को मिक्स कर लेंगे देखिए हमारा मिश्रन बनके रैडी है देखिए हमारी ब्रेड भी अच्छी तरह से टोस्ट हो चुकी है एक दम कड़क टोस्ट हो चुकी है अब इसे टर्न कर लोगी अब जो आपने मिश्रन बना है साब गुलाब जांगा थो भी बना गुलाब जाओ और मलाईका बुलाब बनाई का वो इस पर ब्रेड़ कर दूद़ कर दूंगी मिश्रन को मिश्रान अच्छी तरह से स्प्रेड वो चुका है अब इस पर किस्मेश दाल लेंगे फोड़ी सी बादाम की टत्राने वो डाट लेंगे और इसे फाइब निट के लिए हम कूक कर लेंगे देखें 5 मिट हो चुके हैं हमारी मलाई भी अच्छी तरह से मैल्ट हो चुकी है गुडब जमून के साथ और टोस्ट भी अच्छी तरह से क्रंची हो चुके है अब मैं इसे सर्व कर लेते हूं लीजिए फ्रेंड्स रेड़ी है हमारे स्वीट डिश शाही मलाई टोस्ट यह में बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स अब इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू हम इए प्लीज मेरे चाही है You